तो चलिए आज हम शुरू करते हैं इलेवेंथ फिजिक्स का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है मोशन इन अ प्लेन। सबसे पहले हम दो डेफिनेशंस पढ़ते हैं। पहली डेफिनेशन है स्केलर क्वांटिटीज़ की और दूसरी डेफिनेशन है वेक्टर क्वांटिटीज़ की। स्केलर क्वांटिटीज़ का मतलब है ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज़ जिनके पास केवल मैग्नीट्यूड होता है, यानी कि वैल्यू होती है, लेकिन उनके पास कोई डायरेक्शन नहीं होती। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखिए मास, वॉल्यूम और टेम्परेचर। अगर आप ये बोलें कि किसी ऑब्जेक्ट का मास 50 केजी है, तो ये 50 केजी क्या है? उस मास की वैल्यू है, यानी कि उस मास का मैग्नीट्यूड है। लेकिन आप जानते हैं मास की कोई भी डायरेक्शन नहीं होती। अगर आप मास के साथ डायरेक्शन लगाने की कोशिश करेंगे भी तो उसकी कोई सेंस नहीं बनेगी। एग्जाम्पल के तौर पर आप ऐसा बोल के देख लीजिए कि मान लीजिए मैं कहता हूँ कि मेरा मास है 50 केजी ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ या दाएँ या बाएँ, तो आपको हँसी आएगी क्योंकि मास के साथ सच में डायरेक्शन की कोई सेंस नहीं बनती। तो ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज़ जिनके पास केवल मैग्नीट्यूड है लेकिन डायरेक्शन नहीं है, उनको हम क्या बोलते हैं? स्केलर क्वांटिटीज़ बोलते हैं। अब जहाँ तक बात है वेक्टर क्वांटिटीज़ की, तो वेक्टर क्वांटिटीज़ के पास दोनों चीज़ें होती हैं, यानी कि मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। इसके अलावा एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो वेक्टर क्वांटिटीज़ फॉलो करती हैं, और वो इंपॉर्टेंट चीज़ है वेक्टर लॉज। अब ये वेक्टर लॉज होते क्या हैं, ये हम इसी चैप्टर के अंदर थोड़ा सा आगे चल करके देखेंगे। इसको हम बड़े डिटेल में पढ़ेंगे कि वेक्टर लॉज होते क्या हैं। लेकिन फिलहाल आप इतना ध्यान रख लीजिए कि वेक्टर क्वांटिटीज़ मैग्नीट्यूड भी रखती हैं, डायरेक्शन भी रखती हैं और वेक्टर लॉज को फॉलो भी करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखिए फोर्स, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, ये किसके एग्जाम्पल हैं? ये वेक्टर क्वांटिटीज़ के एग्जाम्पल्स हैं। आप अगर ये बोलते हैं कि एक फोर्स है जो लग रहा है किसी ऑब्जेक्ट पर, मान लीजिए मैं कहता हूं कि 15 न्यूटन का फोर्स है और वो ईस्ट डायरेक्शन में लग रहा है, तो नेचुरली आप ये कहेंगे कि 15 न्यूटन तो क्या है, उस फोर्स की वैल्यू यानी कि मैग्नीट्यूड, और वो लग रहा है ईस्ट डायरेक्शन में, तो ये ईस्ट क्या है, उस फोर्स के लगने की डायरेक्शन है। तो आप ये देख सकते हैं कि वेक्टर चीज़ों के साथ डायरेक्शन की सेंस बनती है, यानी कि अगर हम किसी वेक्टर क्वांटिटी के साथ डायरेक्शन जोड़ते हैं तो वो बेतुकी नहीं होती, सच में उसका मतलब बनता है। ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं ऐसी क्वांटिटीज़ जो मैग्नीट्यूड भी जिनके पास होता है, जिनके पास डायरेक्शन भी होती है और जो वेक्टर लॉज को फॉलो भी करती हैं, वो क्या कहलाती हैं, वेक्टर क्वांटिटीज़ कहलाती हैं।
अब हम आगे चलते हैं यहाँ नीड फॉर vectors पर, यानी कि वेक्टर की जो ज़रूरत है वो क्यों पड़ी। देखिए, मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट अगर वन डी मोशन कर रहा है, यानी कि वन डायमेंशनल मोशन कर रहा है, यानी कि एक स्ट्रेट लाइन के अलोंग मोशन कर रहा है, चाहे वो स्ट्रेट लाइन पर आगे जाए या वो स्ट्रेट लाइन पर पीछे आए, लेकिन वो मोशन करे एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर ही, तो उसको हम बोलते हैं वन डायमेंशनल मोशन, यानी कि वन डी मोशन। तो वन डी मोशन में जो ऑब्जेक्ट है आप देख सकते हैं उसके पास केवल दो डायरेक्शंस होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप ये देखिए, अगर आपको ये बात समझ में ना आई हो, मान लीजिए मैं कहता हूं कि ये एक स्ट्रेट लाइन है जहां पर अभी आपको कर्सर घूमता हुआ नजर आ रहा है। तो इस स्ट्रेट लाइन पर क्या होगा, मान लो कोई ऑब्जेक्ट जो है वो पॉइंट ओ से चलना शुरू करता है, तो या तो वो जा सकता है राइट साइड की तरफ ओ से, या फिर वो जा सकता है ओ से लेफ्ट साइड की तरफ, ठीक है, और कोई डायरेक्शन उसकी पॉसिबल नहीं हो सकती क्योंकि हम वन डायमेंशनल मोशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आप क्या करोगे, उसकी जो डायरेक्शन है उसको आप स्पेसिफाई करने के लिए पॉजिटिव नेगेटिव साइंस का यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप ये देखिएगा कि अगर मान लो कोई ऑब्जेक्ट डिस्प्लेसमेंट करता है राइट साइड में, तो मैं उसकी डिस्प्लेसमेंट को पॉजिटिव बोल देता हूं, और अगर वही ऑब्जेक्ट डिस्प्लेसमेंट करता है लेफ्ट साइड में, तो मान लीजिए मैं उस डिस्प्लेसमेंट को कैसी बोलता हूं, नेगेटिव। आप यहां पर एक सेंस लगा सकते हैं कि राइट साइड में पॉजिटिव एक्स एक्सिस होती है, इसीलिए हमने उसकी राइट साइड वाली डिस्प्लेसमेंट को पॉजिटिव बोल दिया, और क्योंकि लेफ्ट साइड में माइनस एक्स एक्सिस होती है इसीलिए हमने उसकी लेफ्ट साइड की डिस्प्लेसमेंट को नेगेटिव बोल दिया। हालांकि आप चाहें तो इसका उल्टा भी कर सकते हैं, यानी कि आप चाहें तो राइट साइड की डिस्प्लेसमेंट को नेगेटिव बोल सकते हैं और लेफ्ट साइड की डिस्प्लेसमेंट को पॉजिटिव बोल सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर होता है कि किस डायरेक्शन को आपने पॉजिटिव बोलना है और किस डायरेक्शन को आपने नेगेटिव बोलना है। तो यहां पॉजिटिव नेगेटिव का मतलब क्या है, देखिए अगर कोई ऑब्जेक्ट वन डायमेंशनल मोशन कर रहा है तो पॉजिटिव और नेगेटिव क्या होते हैं, सिर्फ उसकी डायरेक्शन को स्पेसिफाई करते हैं। यानी कि अगर मैं बोलूं कि ऑब्जेक्ट ने डिस्प्लेसमेंट की है प्लस के टू मीटर, ठीक है, तो इसका मतलब है अगर आप पॉजिटिव एक्स और नेगेटिव एक्स को कंसीडर करके चलें तो प्लस टू मीटर का मतलब है कि उसने राइट साइड में दो मीटर की डिस्प्लेसमेंट की है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि उसकी डिस्प्लेसमेंट है माइनस के दो मीटर, तो नेचुरली उसने माइनस एक्स एक्सिस में यानी कि लेफ्ट साइड की तरफ दो मीटर की क्या की है, डिस्प्लेसमेंट की है। तो यहाँ पर जो प्लस दो है और माइनस दो है वो सुनते ही हमें पता चल जाता है कि ऑब्जेक्ट जो है वो किस तरफ गया है, यानी कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ गया है या फिर नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ गया है। तो वन डायमेंशनल मोशन में तो आप ये कह सकते हैं कि डायरेक्शन का ध्यान ये दो साइन पॉजिटिव और नेगेटिव बड़े आराम से रख सकते हैं। लेकिन जहां तक बात है टू डी मोशन या थ्री डी मोशन की, तो आप ये जानते हैं कि ऐसी टू डी या थ्री डी मोशन में ऑब्जेक्ट के पास बहुत सारी डायरेक्शंस हो सकती हैं। तो हर एक डायरेक्शन के लिए आप अलग-अलग जो मतलब सिंबल्स हैं वो यूज़ करेंगे उनको स्पेसिफाई करने के लिए। खैर इस चीज़ को हम थोड़ा डिटेल में आगे जब हम चलेंगे इस चैप्टर के अंदर तो पढ़ेंगे भी सही, लेकिन फिलहाल अगर आप थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन के लिए यहाँ कर्सर पर ध्यान दें, यहाँ जो मैंने आपको ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना करके दिखा रखी है, तो आप ये देखिए जो एरिया मैंने पेंसिल के साथ यहाँ शेड कर रखा है, इस शेडेड एरिया को हम क्या बोलते हैं, एक्स वाई प्लेन बोलते हैं। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट प्लेन में चल रहा है, यानी कि वो अब वन डायमेंशनल मोशन नहीं कर रहा बल्कि टू डायमेंशनल मोशन कर रहा है, तो आप ये देखिए ये जो चार लाइनें आपको दिखाई दे रही हैं, इन चार लाइनों में से वो कहीं भी जा सकता है, यानी कि हो सकता है वो इस लाइन के अलोंग मूव करे, या हो सकता है वो इस लाइन के अलोंग मूव करे, या हो सकता है बाकी और दो जो लाइनें हैं उनके अलोंग मूव करे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि इन चार लाइनों के अलावा आपने बहुत सारी लाइनें और भी मान लीजिए ड्रॉ कर रखी हैं, तो क्या पता वो वहां पर भी मूव करे। तो आप एक बात देखिए, मान लीजिए वो यहाँ मूव करता है, तो अगर वो इस साइड मूव करेगा तो मान लो मैं पॉजिटिव बोल देता हूं, तो अगर वो इस साइड मूव करेगा तो मुझे क्या बोलना पड़ेगा, नेगेटिव। तो पॉजिटिव नेगेटिव तो सिर्फ इसी लाइन को स्पेसिफाई करेंगे ना, क्योंकि अगली लाइन को आप ये देखिए पॉजिटिव नेगेटिव नहीं बोल सकते, क्योंकि पॉजिटिव का मतलब होता है एक ही स्पेसिफिक डायरेक्शन, वो आपने यहाँ इस लाइन पर इस तरफ जाते हुए पॉजिटिव बोल दी थी, तो नेचुरली आप इस लाइन पर इस तरफ जाते हुए को पॉजिटिव नहीं बोल सकते। तो आपको यहाँ क्या करना होगा, टू डी या थ्री डी मोशन में जो ऑब्जेक्ट की मोशन है उसको स्पेसिफाई करने के लिए, क्योंकि उसके पास बहुत सारी डायरेक्शंस हैं, तो इसीलिए हम किसका यूज करते हैं, vectors का यूज करते हैं। और ये हम देखेंगे आने वाले थोड़े से मतलब सेक्शंस में कि किस तरह से हम vectors का यूज डायरेक्शंस को स्पेसिफाई करने के लिए करेंगे। स्केलर्स के पास क्योंकि सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, इसीलिए अगर उनका मैग्नीट्यूड चेंज हो जाएगा तो उनकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। लेकिन vectors के पास आप देखिए दो चीज़ें होती हैं, मैग्नीट्यूड भी और डायरेक्शन भी। तो अगर आप वेक्टर क्वांटिटीज़ के अंदर चेंज करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, या तो उनका मैग्नीट्यूड चेंज कर सकते हैं, या उनकी डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, या आप मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों को ही अगर चेंज कर देंगे तब भी वेक्टर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा।
तो अब हम बात करते हैं कि रिप्रेजेंटेशन जो है वेक्टर की वो हम कैसे करते हैं। देखिए यहाँ मैंने लिखा है कि a vector can be represented by a straight line with an arrow head over it, यानी कि एक वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए हम एक स्ट्रेट लाइन का यूज करेंगे जिस स्ट्रेट लाइन के ऊपर एक एरो भी लगा हुआ होगा और उस लाइन की जो लेंथ है वो वेक्टर का मैग्नीट्यूड बताएगी और उस लाइन के ऊपर लगा हुआ जो एरो है उस एरो की डायरेक्शन उस वेक्टर की डायरेक्शन की तरफ इशारा करेगी। हम इस चीज़ को थोड़ा सा एग्जाम्पल लेकर के समझते हैं। मान लीजिए आपने कहा कि एक फोर्स है 50 न्यूटन का और वो फोर्स मान लीजिए ईस्ट डायरेक्शन के अलोंग लगा हुआ है किसी ऑब्जेक्ट पर। तो अगर आप इस फोर्स को रिप्रेजेंट करना चाहें तो हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले आप ये देखिए कि जो फोर्स का मैग्नीट्यूड है वो कितना है, 50 न्यूटन, और उसकी डायरेक्शन कहाँ है, ईस्ट में। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट जो डायरेक्शंस हैं वो मार्क कर ली, और क्योंकि मेरा फोर्स है ईस्ट डायरेक्शन में तो आप ये देखिए ईस्ट डायरेक्शन को मैंने बनाया है कहाँ, राइट हैंड साइड की तरफ बनाया है। तो इसका मतलब ये है कि जो लाइनें मैं ड्रॉ करूंगा मेरे 50 न्यूटन के फोर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, उन लाइनों पर जो एरो लगाऊंगा उस एरो की डायरेक्शन कहाँ होगी, राइट हैंड साइड की तरफ होगी। आप इस चीज़ को धीरे-धीरे समझ जाएंगे, ठीक है। अभी आप देखिए कि अगर आपका जो फोर्स है वो 50 न्यूटन उसका मैग्नीट्यूड है तो उसके मैग्नीट्यूड को आप किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मान लीजिए आपने क्या किया, यहाँ देखिए x से लेकर के y की, अ, जो तरफ आपको एक ये लाइन दिखाई दे रही है। आप ये देखो कि मैंने मान लीजिए इस लाइन के ऊपर एक सेंटीमीटर को 10 न्यूटन बोल दिया। समझिए इस चीज़ को, एक सेंटीमीटर की लेंथ को मान लीजिए मैं कह रहा हूं कि 10 न्यूटन के बराबर है वो। तो आप खुद सोचो, एक सेंटीमीटर लेंथ अगर 10 न्यूटन के बराबर है तो मुझे रिप्रेजेंट कितना करना है, 50 न्यूटन ना। तो नेचुरली मुझे एक लाइन खींचनी पड़ेगी, कितने सेंटीमीटर की, 5 सेंटीमीटर की खींचनी पड़ेगी। तो आप यहां देखिएगा x से लेकर के और y तक आपकी ये एक लाइन मैंने खींच के दिखाई है आपको, और मान लीजिए ये लाइन है 5 सेंटीमीटर लॉन्ग, यानी कि सेंटीमीटर स्केल से मैंने एक 5 सेंटीमीटर लंबी लाइन जो है वो खींच दी है। तो आप ये देखिएगा कि आपका जो एक सेंटीमीटर है, क्योंकि वो 10 न्यूटन को रिप्रेजेंट करता है, तो इसका मतलब है इस लाइन की जो 5 सेंटीमीटर की लेंथ है वो 50 न्यूटन यानी कि आपके फोर्स के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करेगी। तो ऊपर जब ये देखिए कर्सर के नीचे आप ये देखिएगा, तो जब मैं ऊपर आपको ये कह रहा था कि जो लाइन की लेंथ है वो मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर को रिप्रेजेंट करेगी, तो उसका ये मतलब है कि जितना आपके वेक्टर का मैग्नीट्यूड होगा, ठीक है, लाइन की लेंथ उतनी ही आप रखेंगे। अब कई सोचेंगे कि मैं तो एक एक सेंटीमीटर के 50 मार्क्स बना सकता हूं, ठीक है, थोड़ा लंबा पड़ जाएगा लेकिन आप वैसा भी कर सकते हैं। अब कई बच्चे सोचेंगे कि हम ऐसा करेंगे कि जी एक सेंटीमीटर को 25 न्यूटन के बराबर रख देंगे, तो आप ऐसा अगर करोगे तो नेचुरली आपको जो लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी वो कितने सेंटीमीटर की ड्रॉ करनी पड़ेगी, सिर्फ 2 सेंटीमीटर की ड्रॉ करनी पड़ेगी, क्योंकि एक सेंटीमीटर अगर 25 न्यूटन है तो 2 सेंटीमीटर कितने हो जाएंगे, 50 न्यूटन हो जाएंगे। वो मैंने आपको यहाँ ए से लेकर के बी तक ड्रॉ करके दिखा रखी है। तो अभी तक आपको इसका मतलब समझ में आ गया होगा कि जो लाइन आप ड्रॉ करना चाहते हैं उस लाइन की लेंथ बेसिकली आपके वेक्टर के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करेगी, और ये प्योरली आपके ऊपर है कि आप कितनी लेंथ को वेक्टर का कितना मैग्नीट्यूड असाइन करवा रहे हैं। ठीक है, आप चाहें तो एक सेंटीमीटर को एक न्यूटन बोल दें तो नेचुरली आपको एक 50 सेंटीमीटर लंबी लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। ठीक है, और आप अगर चाहें तो एक सेंटीमीटर को 25 न्यूटन बोल दें, आप चाहें तो एक सेंटीमीटर को 10 न्यूटन बोल दें, यह आपकी मर्जी है। तो उस हिसाब से आप जो लाइन की लेंथ है उसको डिसाइड कर सकते हैं कि कितनी जो लाइन की लेंथ है वो हमें ज़रूरत पड़ेगी हमारे वेक्टर के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करने के लिए। हाँ, एक और बात है कि जो एरो लगाया गया है इस लाइन की लेंथ के ऊपर वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, डायरेक्शन ऑफ वेक्टर को। तो क्योंकि हमारा जो वेक्टर है फोर्स वो क्योंकि ईस्ट में था और ईस्ट क्योंकि राइट साइड पे है, तो आप ये देखिए इस एक्स से लेकर के वाई तक जो हमने लाइन ड्रॉ की है इसमें भी एरो आपका राइट साइड में इंडिकेट कर रहा है और नीचे वाली जो लाइन है उसमें भी एरो कहाँ इंडिकेट कर रहा है, राइट साइड में इंडिकेट कर रहा है। तो मुझे उम्मीद है ये जो ऊपर हमने दो पॉइंट्स डिस्कस किए थे ये आपको अब तक समझ में आ गए होंगे कि अगर आप एक वेक्टर को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं लाइन की हेल्प से तो लाइन की लेंथ आपको वेक्टर का मैग्नीट्यूड देगी और लाइन के ऊपर लगाया गया एरो आपको वेक्टर की क्या देगा, डायरेक्शन देगा।
जब भी आप वेक्टर को इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे तो जो आपका यहाँ पर आप देखिए एरो लगा हुआ है, इस एरो लगे हुए पॉइंट को हम बोलेंगे हेड, और जो पिछला पॉइंट था जहाँ से आपने स्टार्ट किया था लाइन को ड्रॉ करना, उस पॉइंट को हम बोलेंगे टेल। ये वेक्टर के नोटेशन में दो नाम होते हैं, यानी कि एक पॉइंट को जिसको आप स्टार्टिंग पॉइंट बोल सकते हैं आप उसको टेल बोल सकते हैं। यहाँ पर एक्स है टेल और नीचे वाले में आप देखिए ए का नाम क्या रखा गया है, टेल। जबकि यहाँ पर वाई को आप हेड बोलेंगे और यहाँ पर आप बी को हेड बोलेंगे। यानी कि आप जहाँ से लाइन को ड्रॉ करना शुरू करते हैं, शुरुआती पॉइंट, उसको आप क्या बोलेंगे, टेल, और जहाँ तक आप उसके मैग्नीट्यूड को, वेक्टर के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करके ख़त्म करते हैं लाइन को, उस पॉइंट को जहाँ पर आप ये मान लीजिए कि एरो भी हमें लगाना होता है, उसको हम बोलेंगे हेड। और अगर आप किसी वेक्टर को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं सिंबॉलिकली, यानी कि जैसे कि मान लीजिए आपको सिंबल से ही पता चल जाए कि वो वेक्टर है कि स्केलर है, तो आप क्या करते हैं, उसके ऊपर ये एक एरो का निशान लगा देते हैं। जैसे मान लो फोर्स वेक्टर है तो फोर्स के सिंबल के ऊपर ये एरो का निशान आप लगा देंगे। लेकिन मास क्योंकि एक स्केलर क्वांटिटी है, तो अगर आप मास को यहाँ पर सिंबॉलिकली एम लिखोगे भी तो आप एम के ऊपर कोई भी एरो का निशान नहीं लगाओगे। क्यों? क्योंकि मास एक स्केलर क्वांटिटी है। तो ये तो हमने रिप्रेजेंट किया था हमारे वेक्टर को किससे, लाइन की हेल्प से, और ये यहाँ पर हमने हमारे वेक्टर को रिप्रेजेंट किया है सिर्फ सिंबॉलिकली। और ये मत सोचिएगा कि इस एरो की डायरेक्शन जैसे आपको नजर आ रही है कि राइट साइड में है, तो ये एरो राइट साइड में इसलिए है क्योंकि आपका फोर्स जो था वो राइट साइड में था। सिंबल के ऊपर जो एरो होता है उसको डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं होता। यानी कि कई बच्चे सोच सकते हैं कि अगर हमारा फोर्स नॉर्थ डायरेक्शन में होता तो शायद ये एरो जो एफ के ऊपर लगा हुआ है ये ऊपर की तरफ होता, या फिर अगर हमारा फोर्स साउथ में होता तो शायद ये एरो कहाँ होता, नीचे की तरफ होता। नहीं, जो आपका सिंबल के ऊपर एरो लगता है उसको आपको हमेशा लेफ्ट से कहाँ लगाना होता है, राइट में ही। क्यों? क्योंकि वो तो सिर्फ ये इंडिकेट करता है कि इस एरो के नीचे जो वर्ड लिखा गया है उस वर्ड से आप क्या कर रहे हैं, एक वेक्टर क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इस एरो का डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं होता, डायरेक्शन से लेना देना तो इस एरो का होता है जो आप यहां वेक्टर के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करने वाली लाइन के ऊपर लगाते हैं। ठीक है, तो यहां आप देखेंगे कि ये जो एरो लगता है ये एरो तो सिर्फ इतना इंडिकेट करता है कि इस एरो के नीचे जो वर्ड लिखा गया है उस वर्ड से एक वेक्टर क्वांटिटी को क्या किया जा रहा है, रिप्रेजेंट किया जा रहा है। तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि F vector is equal to 50 newton in east direction.
तो चलिए अब बात करते हैं पोजीशन वेक्टर और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के बारे में। जैसा कि आपको नाम से ही पता चल गया होगा, इनके जो नाम रखे गए हैं वो इनके काम के अकॉर्डिंग ही रखे गए हैं। यानी कि पोजीशन वेक्टर का मतलब है एक ऐसा वेक्टर जो आपको किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन के बारे में बताता है कि वो ऑब्जेक्ट ओरिजिन के मुकाबले कितनी दूरी पर और किस डायरेक्शन के अंदर लोकेटेड है, उसको हम क्या बोलेंगे, पोजीशन वेक्टर बोलेंगे। एग्जाम्पल के लिए आप ये देखिए कि ये जो एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम आपको दिखाई दे रहा है, मान लीजिए पॉइंट पी यहाँ लाई करता है जहाँ कर्सर आपको दिखाई दे रहा है। तो अगर मैं ये कहूँ कि पॉइंट पी ओरिजिन के मुकाबले पाँच मीटर की दूरी पर है और सिर्फ इतना ही बोल करके मैं चुप हो जाऊँ, तो क्या आपको पॉइंट पी की एग्जैक्ट पोजीशन, एग्जैक्ट लोकेशन पता लग जाएगी? आप एक बार सोच के देखिए। मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपका ये एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम है, इसके ओरिजिन से एक पॉइंट पी मान लीजिए पाँच मीटर की दूरी पर है, क्या सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन से आप पॉइंट पी पर पहुँच पाएंगे? आप बिल्कुल नहीं पहुँच पाएंगे। क्यों? क्योंकि जब मैं बोलता हूं कि ओरिजिन से पाँच मीटर दूरी पर है पॉइंट पी, तो ओरिजिन से पाँच मीटर दूरी तो एक्स एक्सिस के अलोंग भी हो सकती है और वाई एक्सिस के अलोंग भी हो सकती है। इनफैक्ट एक्स और वाई के बीच में जो ढेर सारी डायरेक्शंस पॉसिबल हैं उनके अलोंग कहीं भी पाँच मीटर की दूरी आप जो है मार्क कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपको किसी पॉइंट की पोजीशन के बारे में एग्जैक्टली पता करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस पॉइंट की दूरी के साथ साथ वो दूरी किस डायरेक्शन में है ये भी बतानी पड़ेगी। तो अगर आप देखिएगा, मैं इस तरीके से बोलूं कि जो पॉइंट पी है वो ओरिजिन से पाँच मीटर की दूरी पर तो है ही, लेकिन वो दूरी कुछ ऐसी है कि आपको पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थर्टी डिग्री पर जो डायरेक्शन है उस तरफ चलना पड़ेगा, वहाँ आपको पॉइंट पी ओरिजिन से पाँच मीटर की दूरी पर मिलेगा। तब जाकर के आप एग्जैक्टली पॉइंट पी की लोकेशन को, पॉइंट पी की पोजीशन को क्या कर, क्या कर सकेंगे, स्पेसिफाई कर सकेंगे। यानी कि देखिए, आप मान लीजिए खड़े हैं ओरिजिन ओ पर, ठीक है, तो ये जो पॉजिटिव एक्स एक्सिस है इससे एंटी क्लॉकवाइज सेंस में मान लीजिए हमने बना दिया थर्टी डिग्री का एंगल, ठीक है, तो ये जो लाइन है आप देखिएगा, इस लाइन पर जब आप 5 मीटर आगे चलेंगे तब जाकर के आपको पॉइंट P की क्या मिलेगी, पोजीशन मिलेगी, एग्जैक्ट लोकेशन मिलेगी। इसीलिए O से लेकर के P तक जो ये वेक्टर OP है, इसी को क्या बोला जाएगा, position vector of point P। या अगर पॉइंट P पर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो ये OP क्या होगा, उस ऑब्जेक्ट का पोजीशन वेक्टर होगा। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि a vector which gives position of an object with reference to the origin of a coordinate system is called position vector. ठीक है, यानी कि आपके पास एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है और उस कोऑर्डिनेट सिस्टम का जो ओरिजिन है उस ओरिजिन के विद रिस्पेक्ट टू आपके पॉइंट की लोकेशन कहाँ है, यानी कि वो ओरिजिन से कितना दूरी पर है और किस डायरेक्शन में है, ये इंफॉर्मेशन जो वेक्टर आपको देता है वो क्या कहलाता है, पोजीशन वेक्टर कहलाता है। अब हम देखते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होता है। जैसा कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि मान लीजिए अगर कोई ऑब्जेक्ट डिस्प्लेसमेंट करता है तो अगर कोई वेक्टर हमें ये बता दे कि उस ऑब्जेक्ट ने पहली बात तो डिस्प्लेसमेंट की कितनी है और दूसरी बात वो डिस्प्लेसमेंट उसने किस डायरेक्शन में की है, ठीक है, और आपका कोई वेक्टर अगर इस तरह की इंफॉर्मेशन हमें दे देगा तो हम उसको क्या बोलेंगे, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर बोलेंगे। It is that vector which tells how much and in which direction an object has changed its position in a given time interval is called displacement vector. देखिए, मान लो कोई ऑब्जेक्ट P पॉइंट पर है और उस वक्त टाइम हुआ है T, और एक T प्राइम टाइम पर यानी कि T डैश टाइम पर मान लीजिए वो ऑब्जेक्ट चलता चलता अपनी पोजीशन चेंज करके Q पर पहुंच गया। मेरा मतलब कहने का ये है कि ये जो आपको एक एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम दिखाई दे रहा है, मान लो एग्जैक्ट 11 बजे कोई ऑब्जेक्ट जो है वो P पर है और वो ऑब्जेक्ट चलता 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 कुछ टाइम के बाद मान लीजिए 5 मिनट के बाद Q पर पहुंच जाता है। तो नेचुरली जब वो P पर था तो टाइम कुछ और था, जब वो Q पर पहुंचा तो टाइम कुछ और हो गया। तो इस टाइम इंटरवल में आप ये देखिए उसने P से लेकर के Q तक का डिस्प्लेसमेंट कर लिया है और डायरेक्शन कहाँ है उसकी, डायरेक्शन उसकी वही है जहां आपको ये P से लेकर के Q वाली लाइन पर ये एरो नजर आ रहा है। तो आप ये बोल सकते हैं कि P से लेकर के Q तक की दूरी और P से लेकर के Q तक की डायरेक्शन जो वेक्टर हमें बता देगा वही वेक्टर इस ऑब्जेक्ट का, यानी कि जो ऑब्जेक्ट आपका P से Q गया है उस ऑब्जेक्ट का क्या कहलाएगा, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कहलाएगा। तो आप यहां देखिए OP को मैं क्या बोल रहा हूं, position vector of the object when the object is at point P, At time is equal to T. और ये ओ क्यू क्या है? ये है position vector of the object at some other time, let us say that time is T dash. तो आप ये देखिएगा ओ से लेकर के P, ये आपके पॉइंट P का पोजीशन वेक्टर है, O से लेकर के Q, ये आपके पॉइंट Q का पोजीशन वेक्टर है। तो आपके ऑब्जेक्ट ने जो P से Q अपनी पोजीशन चेंज की है, एक डिस्प्लेसमेंट आप कह लीजिए आपके ऑब्जेक्ट ने किया है, तो वो डिस्प्लेसमेंट पहली बात तो यह है कि उसने कितना किया है, यानी कि P से Q का डिस्टेंस, और किस डायरेक्शन में किया है, यानी कि P से Q की डायरेक्शन। तो ये दो इंफॉर्मेशन जो वेक्टर हमें दे देगा उसको हम बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो वो वेक्टर कौन सा है? पी क्यू वेक्टर जो है हमारा क्या कहलाएगा? डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कहलाएगा। और आप एक चीज ध्यान से देखिएगा कि हम जब भी ये वेक्टर के नोटेशन लिखेंगे तो यहां पर टेल जो है वो पहले आती है और हेड जो है वो बाद में आता है। आप ध्यान से देखिएगा, ऑब्जेक्ट हमारा गया है P से लेकर के Q तक, तो स्टार्टिंग पॉइंट को हम टेल बोलते हैं, ठीक है। तो आप ये देखिएगा पी क्यू जो हमारा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है उसमें P पहले आया है क्योंकि टेल पहले आती है, और वो ऑब्जेक्ट फाइनली कहाँ पहुंचा है? Q पर। तो Q आपका फाइनल पॉइंट है और Q पर आप देखो ये आपने एरो भी ऐसे लगा रखा है, क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट आपका P से लेकर के Q गया है। तो ये एरो जो है कहाँ लगी हुई है? ये हेड को रिप्रेजेंट करती है। इसका मतलब है कि Q आपका हेड का काम करेगा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के लिए, इसीलिए आपका हेड बाद में आया है। तो किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट करते वक्त टेल आता है पहले और हेड आता है उसका बाद में। एग्जाम्पल के तौर पर जब आप OP को एक पोजीशन वेक्टर बोल रहे थे तो नेचुरली O पहले आएगा और P बाद में आएगा, आप यहां पर देख सकते हैं। लेकिन डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के केस में P tell है तो वो पहले आई है, Q head है तो वो कहाँ आया है? बाद में आया है। तो ये दो डेफिनेशंस हमने बड़े आसानी से समझ ली हैं कि पोजीशन वेक्टर क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होता है। तो आइए अब हम vectors से रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस की बात कर लेते हैं। पहली डेफिनेशन है equal vectors. Two vectors are equal if they have same magnitude and same direction. यानी कि दो vectors को आप इक्वल यानी कि बराबर तब बोलोगे जब पहली बात तो है उनका मैग्नीट्यूड भी बराबर हो और दूसरा उनकी डायरेक्शन भी सेम हो। जैसे आप यहां देख सकते हैं कि ए वेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाली जो लाइन है उसकी लेंथ और बी वेक्टर को रिप्रेजेंट करने वाली जो लाइन है उसकी लेंथ, दोनों की लेंथ बराबर है यानी कि मैग्नीट्यूड बराबर है, और दोनों आप ये देखिए राइट हैंड साइड की डायरेक्शन को इंडिकेट कर रहे हैं, तो इसका मतलब है डायरेक्शन भी इनकी सेम है, इसीलिए यहाँ पर दोनों वेक्टर कैसे होंगे, इक्वल होंगे, बराबर होंगे।
फिर हम आते हैं नेगेटिव ऑफ ए वेक्टर के ऊपर। अब नेगेटिव ऑफ ए वेक्टर का क्या मतलब है? आप मान लीजिए हमारे पास ये दो वेक्टर हैं, पहला वेक्टर है मान लो ए वेक्टर और दूसरा वेक्टर है बी वेक्टर, और ये कुछ इस तरीके से हैं कि दोनों के मैग्नीट्यूड बराबर हैं। आप ये देखिएगा, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक की लेंथ और उसके बाद यहाँ से लेकर के और यहाँ तक की लेंथ दोनों बराबर हैं, लेकिन आप ये देख सकते हैं कि डायरेक्शन दोनों की कैसी है, अपोजिट है। तो अगर ऐसा होता है तो हम बोलते हैं कि जो ये दूसरा वेक्टर बी है ये पहले वेक्टर ए का नेगेटिव वेक्टर है, यानी कि डायरेक्शन उल्टी होने की वजह से आप ये क्या लगा देंगे, यहाँ पर नेगेटिव साइन लगा देंगे। It is that vector which has same magnitude as that of the given vector but opposite direction. यानी कि मान लीजिए आपको एक वेक्टर ए गिवन है, ठीक है, और उस वेक्टर ए का आपको लिखना पड़ता है नेगेटिव वेक्टर। तो आप कैसे लिखेंगे? आप ऐसा काम कर दीजिए कि वेक्टर ए के मैग्नीट्यूड के बराबर ही तो मैग्नीट्यूड हो, लेकिन जो वेक्टर ए की डायरेक्शन है ना, दूसरे वेक्टर की डायरेक्शन उससे कैसी हो, अपोजिट हो, तो उस दूसरे वेक्टर को उस पहले वेक्टर का क्या बोला जाता है, नेगेटिव वेक्टर बोला जाता है। यानी कि हम ये लिख सकते हैं कि vector B is equal to negative of vector A. आप यहां समझ गए होंगे कि कुल मिला के सारा चक्कर डायरेक्शन का है। अगर आप ये कहेंगे कि आपका जो ए वेक्टर है वो राइट हैंड साइड की तरफ है, तो बी वेक्टर कहाँ है आपका, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ है। तो अगर आप यहाँ पॉजिटिव लेंगे बी के साथ, इसका मतलब है आपने लेफ्ट को पॉजिटिव ले लिया है, तो नेचुरली राइट साइड पे आप ये देखिए ए के साथ मुझे क्या लेना पड़ेगा, नेगेटिव लेना पड़ेगा। फिर तीसरी डेफिनेशन है जीरो वेक्टर की। अब देखिए जीरो वेक्टर जो है वो एक कॉन्सेप्ट होता है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो जीरो वेक्टर है वो एक कॉन्सेप्ट है। आप उसको अगर समझना चाहें तो कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लीजिए आप कह रहे हैं कि एक ऐसा वेक्टर है जिसका मैग्नीट्यूड जीरो है और जिसकी कोई सेंस डायरेक्शन की नहीं है, उसको हम जीरो वेक्टर बोलेंगे। तो इस डेफिनेशन में कई बच्चों को थोड़ा सा शक हो जाता है कि ये डेफिनेशन हमें समझ में नहीं आई। रीज़न ये है कि आप ये जब बोलते हैं कि कोई sense of direction zero vector के पास नहीं होती, यानी कि उसकी कोई डायरेक्शन ही नहीं होती, तो जब उसके पास कोई डायरेक्शन ही नहीं है तो उसको वेक्टर क्यों बोलें हम? क्योंकि हमने तो पहले पढ़ा था कि वेक्टर हम उसी को बोलेंगे जिसके पास क्या होगी, डायरेक्शन होगी। ठीक है, तो अब हम इसको समझते हैं कि नो सेंस ऑफ डायरेक्शन होने के बावजूद इसको वेक्टर क्यों बोला जाता है। सबसे पहले आप इसका नोटेशन देख लें। जीरो के ऊपर जब आप ये वेक्टर का सिंबल लगा देंगे तो उसको क्या बोला जाएगा, जीरो वेक्टर बोला जाएगा।
देखो, आप ऐसा सोचो कि आप एक ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी लिखना चाहते हैं और वो ऑब्जेक्ट सपोज करिए अभी स्टेशनरी है, तो आप समझ सकते हैं कि अगर वो ऑब्जेक्ट स्टेशनरी है तो इसका मतलब है कि वो रेस्ट पे है, यानी उसकी जो वेलोसिटी है वो ज़ीरो है। लेकिन चक्कर ये है कि जो वेलोसिटी होती है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, इसीलिए हम सिंपली ये नहीं बोल सकते कि उसकी वेलोसिटी ज़ीरो है, हम ये बोलेंगे कि उसकी जो वेलोसिटी है वो ज़ीरो वेक्टर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो ज़ीरो है वो किसी स्केलर चीज़ को रिप्रेजेंट नहीं कर रही, बल्कि एक वेक्टर चीज़ को रिप्रेजेंट कर रही है। इसीलिए हमें ज़ीरो के ऊपर क्या लगाना पड़ेगा, एक वेक्टर सिंबल लगाना पड़ेगा। देखो, आप इस चीज़ को यूं भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट पर 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है राइट साइड में और उसी ऑब्जेक्ट पर 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है लेफ्ट साइड में, तो आपसे कोई पूछे कि उस ऑब्जेक्ट पर नेट कितना फोर्स लग रहा है, तो आप ज़ीरो न्यूटन बोलते हैं, सिंपल ज़ीरो नहीं बोलते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप ये कहेंगे कि 10 न्यूटन और 10 न्यूटन के दोनों फोर्सेस आपस में कैंसिल कर गए और उनका रिजल्ट आपको कितना मिला, ज़ीरो न्यूटन मिला। तो यहाँ पर जो ज़ीरो है वो कोई सिंपल ज़ीरो नहीं है, वो फोर्स को रिप्रेजेंट करने वाली ज़ीरो है। इसीलिए हम उसके साथ क्या लगा देते हैं, फोर्स की यूनिट लगा देते हैं, यानी कि न्यूटन। और वैसे आप अगर देखें ज़ीरो की कोई यूनिट नहीं होती, तो ज़ीरो तो ज़ीरो होती है। तो सिमिलरली जैसे आप ज़ीरो की यूनिट ना होते हुए भी उसके साथ यूनिट लगा देते हैं, तो इसी तरह से ज़ीरो की डायरेक्शन ना होने के बावजूद भी कई बार हमें उसके ऊपर वेक्टर का सिंबल लगाना पड़ता है, और वो सिर्फ इसीलिए लगाना पड़ता है ताकि आपको ये याद रहे कि वो ज़ीरो किसी वेक्टर चीज़ को क्या कर रही है, रिप्रेजेंट कर रही है। अब देखो, ये दूसरे एग्जांपल में आपने देखा कि मान लो आप पोजीशन वेक्टर लिखना चाहते हैं एक ऐसे ऑब्जेक्ट का जो ओरिजिन पर ही लाई करता है। अभी पीछे हमने पोजीशन वेक्टर पढ़ा था। तो मान लो कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम के ओरिजिन पर ही लाई कर रहा है, तो आपको अगर उसका पोजीशन वेक्टर लिखना पड़े तो आप क्या लिखेंगे? आप ये कहेंगे कि जी तो उसकी जो पोजीशन है वो तो ओरिजिन के ऊपर ही है, यानी कि ओरिजिन से उसका डिस्टेंस कितना है, ज़ीरो। लेकिन क्योंकि आप उसका पोजीशन वेक्टर लिखना चाहते हैं तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, ज़ीरो वेक्टर लिखना पड़ेगा।
आप एक बार यहाँ भी देखिएगा कि जो हमने पीछे ऊपर बात की थी नेगेटिव वेक्टर की, तो अगर आप इस नेगेटिव ए को सपोज कीजिए लेफ्ट साइड में लेकर के आएंगे तो नेचुरली यहाँ पर क्या बचेगा, जीरो। लेकिन आप यहाँ पर जीरो सिंपल नहीं लिख सकते, जीरो के ऊपर आपको क्या करना पड़ेगा, एक वेक्टर का सिंबल लगाना पड़ेगा जो ये इंडिकेट करेगा कि दो vectors आपस में जीरो रिजल्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो क्योंकि ये जीरो दो vectors के, अ, वैनिश करने की वजह से, दो vectors के एक दूसरे को कैंसिल करने की वजह से आई है, तो हमें ये रिप्रेजेंट करना पड़ेगा कि ये कोई सिंपल जीरो नहीं है बल्कि दो vectors का रिजल्ट जीरो हुआ है। इसीलिए यहाँ पर हमें ऊपर क्या लगाना पड़ेगा, वेक्टर का एक सिंबल लगाना पड़ेगा। तो आप खुद देखो कि जिस चीज़ का मैग्नीट्यूड ही ज़ीरो है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर यहाँ हम पोजीशन वेक्टर की बात कर रहे थे, तो आप खुद देखो जो ऑब्जेक्ट लाई ही ओरिजिन के ऊपर कर रहा है तो उसकी डायरेक्शन आप कहाँ स्पेसिफाई करोगे, ना आप एक्स में कर सकते, ना आप वाई में कर सकते, ना कहीं और कर सकते। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि ज़ीरो वेक्टर के पास डायरेक्शन की कोई सेंस नहीं होती और उसका मैग्नीट्यूड भी कितना होता है, ज़ीरो होता है। तो अब तक आप ये समझ चुके होंगे कि ज़ीरो वेक्टर जो होता है वो सिर्फ एक कॉन्सेप्ट है, उसको हम रियल में जो है रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसका मैग्नीट्यूड भी ज़ीरो होता है और उसके पास कोई डायरेक्शन की सेंस नहीं होती। बल्कि उसको वेक्टर बोलने का मतलब ही ये है ताकि हमें ये पता चलता रहे कि वो ज़ीरो किन्हीं दो vectors या दो से ज़्यादा vectors के आपस में वैनिश करने की वजह से आई है। तो चलिए अब हम ये देखते हैं कि एक वेक्टर को अगर एक रियल नंबर के साथ मल्टीप्लाई किया जाए तो उस वेक्टर पर क्या असर पड़ता है। देखो मान लीजिए ये कोई वेक्टर ए है, यानी कि यहाँ से लेकर और यहाँ तक वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड है और ये एरो क्या कर रहा है, वेक्टर ए की डायरेक्शन को शो कर रहा है। मान लीजिए आपने इस वेक्टर ए को प्लस दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो होगा क्या, जो आपके वेक्टर का मैग्नीट्यूड है वो ट्वाइस हो जाएगा। यानी कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो लाइन है पिछली लाइन के मुकाबले इस लाइन की लेंथ दुगनी हो गई है, ठीक है। लेकिन डायरेक्शन आप देखिए सेम ही रही है, जैसे पहले डायरेक्शन राइट साइड की तरफ थी, अब भी डायरेक्शन कहाँ है, राइट साइड की तरफ है। और क्योंकि आपने वेक्टर ए को दो से मल्टीप्लाई कर दिया है तो नया वेक्टर होगा two times of A vector. यानी कि आप ये बोल सकते हैं कि अगर आप पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं किसी वेक्टर को तो उस वेक्टर का सिर्फ मैग्नीट्यूड डबल हो जाता है, डायरेक्शन पर कोई असर नहीं पड़ता।
लेकिन वहीं पर अगर आप इस वेक्टर ए को सपोज कीजिए अब की बार माइनस दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होगा? तो माइनस से क्योंकि आप उसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आपके वेक्टर की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। यानी कि जैसे यहाँ आप देखिए आपके वेक्टर ए की डायरेक्शन है कहाँ, राइट हैंड साइड की तरफ, लेकिन जो आपका माइनस के टू ए वेक्टर है उसकी डायरेक्शन कहाँ हो चुकी है, आप देखिए लेफ्ट हैंड की तरफ हो चुकी है। और आपका जो मैग्नीट्यूड है वो तो पहले की तरह डबल हो चुका है, लेकिन यहाँ पर डायरेक्शन जो है वो क्या हो चुकी है, बदल चुकी है। तो आप ये कहेंगे कि अगर आप किसी वेक्टर को किसी नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वेक्टर का मैग्नीट्यूड तो उतना ही बढ़ जाता है जितना वो नंबर होता है, लेकिन डायरेक्शन जो है वेक्टर की वो क्या कर जाती है, चेंज कर जाती है इस नेगेटिव साइन की वजह से। तो आप कुल मिलाकर के बोल सकते हैं कि when a vector A say a vector is multiplied by a real number say lambda, then we get another vector lambda into a vector whose magnitude is lambda times as that of the a vector. लेकिन अगर लैम्डा पॉजिटिव होगा तो डायरेक्शन आपके जो वेक्टर की है, नए वेक्टर की, वो सेम रहेगी। यानी कि अगर आपका लैम्डा पॉजिटिव है तो जो डायरेक्शन ए वेक्टर की थी वही डायरेक्शन लैम्डा ए वेक्टर की रहेगी। लेकिन अगर आपका लैम्डा नेगेटिव है तो आपका जो नया वेक्टर लैम्डा ए होगा उसकी डायरेक्शन अपोजिट होगी ए वेक्टर की डायरेक्शन के। और ये लैम्डा क्या है, ये लैम्डा है आपका कोई भी रियल नंबर, जैसे कि मैंने यहाँ आपको प्लस दो और माइनस दो का एग्जाम्पल लेकर के समझाया था। तो कुल मिलाकर के आपको बात समझ में आ गई होगी कि अगर हम किसी भी रियल नंबर को किसी वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वेक्टर का मैग्नीट्यूड तो चेंज होगा ही होगा, ठीक है, लेकिन डायरेक्शन केवल तब चेंज होगी यदि आपका नंबर कैसा हो, नेगेटिव हो।